Hello viewers, welcome to PaniniOnline. PaniniOnline में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा वीडियो है most expected 1000 questions of General Science की सीरीज़ जो हमने स्टार्ट की हुई है। फिफ्थ पार्ट आज हम इसका लेके आए हैं। फोर पार्ट हमने पहले इसमें डाल दिए हैं, तो आज जो है वो फिफ्थ पार्ट है। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस, जितने भी competitive exam होते हैं उन सभी में ये बहुत ही बार-बार पूछे जाते हैं, किसी न किसी फॉर्म में इन क्वेश्चंस की अहमियत रहती है। तो आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड ज़रूर देखें। जिन लोगों ने अभी तक पहले फोर्थ पार्ट नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं और बेनिफिट ले सकते हैं इन क्वेश्चंस का। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ में कमेंट करके अपने व्यूज़ भी हमें ज़रूर बताएं। और जो लोग चैनल पे नए हैं, जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में बेल बटन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। इन क्वेश्चंस की पीडीएफ भी हम प्रोवाइड करवा रहे हैं, तो जिन लोगों को पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप पीडीएफ कलेक्ट कर सकते हैं और बेनिफिट ले सकते हैं। तो चलिए आज का तो ये है हमारा आज का video General Science in Hindi. One liner questions होंगे, important expected questions of GS। तो जल्दी जल्दी से हम करेंगे। Very important questions of General Science. First question is, ज़्यादा मात्रा में शराब पीने से शरीर का कौन सा अंग सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है? शरीर का अंग जो है यकृत या लीवर प्रभावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदला जाता है? विद्युत ऊर्जा में।
डायनमो यांत्रिक ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलता है? विद्युत ऊर्जा में। नेक्स्ट इज जेरेंटोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? ये वृद्धावस्था का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है, किस बैक्टीरिया द्वारा दूध दही में परिवर्तित हो जाता है? लैक्टोबैसिलस के द्वारा। नेक्स्ट इज किस अंग की खराबी के कारण डायलिसिस किया जाता है? किडनी की खराबी के कारण, जब किडनी खराब हो जाती है तो डायलिसिस करना पड़ता है। नेक्स्ट इज मनुष्य के रक्त का पीएच मान कितना है? 7.4। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा पदार्थ है जो पृथ्वी पर तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है? इट इज पानी। नेक्स्ट इज भारत में विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयोडीन युक्त नमक ना खाने से कौन सी बीमारी हो, होती है? ये गलगंड होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज ऐसा क्यों होता है कि सूर्य हमेशा पूर्व से निकलता है? तो ऐसा पृथ्वी के पश्चिम से पूर्व की ओर घूमने के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोबाल्ट किस विटामिन में पाया जाता है? That is vitamin B twelve में। नेक्स्ट इज किसकी उपस्थिति के कारण मानव शरीर में रक्त का थक्का नहीं बनता? हिपेरिन। नेक्स्ट इज मानव शरीर के किस भाग में पित्त का निर्माण होता है? यकृत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीरे की चमक का क्या कारण है? Total internal reflection. Next question है, विटामिन बी ट्वेल्व को अन्य किस नाम से जाना जाता है? साइनोकोबालामिन। नेक्स्ट इज टीईएल का पूरा नाम क्या है? Tetra ethyl lead. नेक्स्ट है, विटामिन सी का पूरा नाम क्या है? Ascorbic acid. Next is hygrometer से क्या मापा जाता है? हाइग्रोमीटर से रिलेटिव ह्यूमिडिटी मापी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या कारण है कि ध्रुव तारा आकाश में एक ही स्थान पर दिखाई देता है? तो इस तारे के पृथ्वी के घूर्णन अक्ष की दिशा में स्थित होने की वजह से। नेक्स्ट इज रक्त दाब किस यंत्र से मापा जाता है? ये मापा जाता है स्फिग्मोमैनोमीटर, मैनोमीटर से।
नेक्स्ट इज पूषल तारा कितने वर्षों बाद दिखाई देता है? 76 ईयर। नेक्स्ट है, किस गैस को लाफिंग गैस कहते हैं? That is nitrous oxide. Next is किन्हें हाइड्रोफाइट कहा जाता है? जलीय पौधों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीतल किसकी मिश्र धातु है? ये जस्ता और तांबा की। नेक्स्ट है, किस विटामिन की कमी के कारण स्कर्वी रोग होता है? That is vitamin C. Next है, विद्युत का सबसे ज़्यादा सुचालक कौन सा है? चांदी। शैवाल का अध्ययन किस शाखा द्वारा किया जाता है? फाइकोलॉजी के द्वारा। नेक्स्ट इज फलों को पकाने के लिए किस गैस का उपयोग किया जाता है? That is acetylene. Next, कृत्रिम वर्षा के लिए क्या उपयोग में लाया जाता है? Silver iodide. नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहे को जंग लगने से बचाने के लिए किसकी परत चढ़ाई जाती है? जिंक की। नेक्स्ट इज शुष्क बर्फ को क्या कहा जाता है? सॉलिड या सी ओ टू। नेक्स्ट है, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? Seven. And the next is जब रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है तो वह किस तरह का होता है? वास्तविक, उल्टा और छोटा। नेक्स्ट इज उस धातु का नाम बताएं जो द्रव अवस्था में पाई जाती है। दैट इज पारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? दूरी का। नेक्स्ट इज मनुष्य के मस्तिष्क का भार कितना होता है? 1300 ग्राम। नेक्स्ट, मेंढक के हृदय में कितने भाग होते हैं? 3। नेक्स्ट है, मानव शरीर के किस भाग में पिट्यूटरी ग्रंथि पाई जाती है? मस्तिष्क में। नेक्स्ट इज पालक के पत्तों में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? लोहा। नेक्स्ट है, मानव का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? 72 टाइम्स। नेक्स्ट इज किसके काटने से हाइड्रोफोबिया होता है? कुत्ते के काटने से हाइड्रोफोबिया होता है।
नेक्स्ट है, किस रोग में खून का थक्का नहीं जमता? हीमोफीलिया में। नेक्स्ट इज, हवा का बुलबुला पानी में किसकी भांति व्यवहार करता है? अवतल लेंस की तरह। किसकी उपस्थिति के कारण रक्त का रंग लाल होता है? हीमोग्लोबिन। नेक्स्ट इज, रिवॉल्वर का आविष्कार किसने किया? कोल्ट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस उपग्रह का नाम क्या है जिसे भारत ने पहली बार छोड़ा था? आर्यभट्ट। नेक्स्ट इज, चंद्रमा पर कदम रखने वाला पहला इंसान कौन था? नील आर्मस्ट्रॉन्ग। नेक्स्ट है, चंद्रमा की सतह से आकाश कैसा दिखाई देता है? काला। नेक्स्ट इज, किस वैज्ञानिक ने रक्त प्रवाह की खोज की? विलियम हार्वे ने। नेक्स्ट, ध्वनि की श्रव्य सीमा कितनी है? Twenty hertz to twenty thousand hertz. तो ये था हमारा आज का वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ में बेल बटन को ज़रूर सॉरी कमेंट करके अपने व्यूज़ ज़रूर बताएं। और जो लोग चैनल पे नए हैं, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में ये बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मैं एक बार फिर से बता रही हूँ, जिन लोगों ने अभी पहले वाली फोर फोर सीरीज़ जो हमने डाली है वो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में हम उसका लिंक दे रहे हैं, आप वहां से जाके इसको चेक कर सकते हैं और इसकी पीडीएफ फाइल्स भी आपको मिल जाएगी। तो टेलीग्राम चैनल पे आपको उसका लिंक मिल जाएगा, तो टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करें, वहाँ से अपनी पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर लें। तो ऐसे ही मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज लेकर हम फिर से हाजिर होएंगे। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। All the best, thank you.